कोटा बुजुर्ग में अमृत सरोवर जल संरक्षण योजना के अंतर्गत बजट कम होने से दोनों ओर सीढ़ी न बन पाने से छठ पूजा के समय होगी समस्या। विकासखंड लालगंज के कोटा बुजुर्ग ग्राम के दुर्गा माता पोखरा को सरकार की अमृत सरोवर जल संरक्षण योजना के अंतर्गत लेकर विकास कार्य वैसे तो सही दिशा की ओर अग्रसर है, लेकिन बजट कम होने से छठ पूजा के समय हजारों महिला पुरुष को सूर्य को अर्घ देते समय एकत्रित होने पर बिना दोनों तरफ सीढ़ी बने छठ पूजा के समय समस्या होगी। आज वहां पहुंचने पर देखा गया तो पोखरे पर चारों ओर खड़ंजा लग चुका है, साफ सफाई हो चुकी है, चारों तरफ बैठने के लिए पत्थर स्टैंड लगाए जा चुके हैं, सीढ़ी का निर्माण कार्य शुरू हो गया है। प्रधान सुनील राजभर ने बताया कि अमृत सरोवर योजना का शिलान्यास पूर्वांचल विकास बोर्ड के उपाध्यक्ष नरेंद्र सिंह के हाथों खंड विकास अधिकारी आलोक कुमार सिंह की उपस्थिति में संपन्न हुआ था। इसकी पूरी लागत पंद्रह लाख नब्बे हजार निर्धारित की गई है, लेकिन बड़ा पोखरा होने के कारण सौ मीटर रेखा निर्माण अभी अधूरा रह जा रहा है, जो कि पूर्व निर्धारित बजट से बनना संभव नहीं है। उसके संबंध में खंड विकास अधिकारी को प्रधान ने अवगत करा दिया है। सुनील राजभर ने बताया, बिना देर किए अमृत सरोवर का काम कंप्लीट कराया जा रहा है, क्योंकि छठ पूजा के समय हजारों महिला पुरुष सूर्य को अर्घ देते समय यहाँ एकत्रित होते हैं। लेकिन उन्होंने बताया कि बिना दोनों तरफ सीढ़ी बने छठ पूजा के समय समस्या होगी।
प्रधान सुनील राजभर जी आपका ग्राम कोटा बुजुर्ग अमृत सरोवर योजना के लिए मंदिर पोखरा चयनित हुआ है। इसकी लागत पंद्रह लाख नब्बे हज़ार है। क्या इस पैसे से काम पूरा हो जाएगा?
नहीं काम तो पूरा नहीं होगा लगभग पचास मीटर की और आवश्यकता है सीढ़ी की। उसके बाद ही हो पाएगा अभी तो बहुत कम है काम बहुत ज़्यादा है। लागत इसमें कम लगी है।
इस संबंध में आपने बात किया
जी बी डी ओ साहब से बात हुई बी डी ओ साहब बोले कि कोशिश करेंगे हम लेकिन लगता नहीं है कि हो जाएगा।
तो ज़िले के उच्च अधिकारियों से अपनी बात आप रखेंगे।
जी।
कितना मीटर में काम हो जाएगा, सीढ़ी पोखरे की शोभा बढ़ेगी।
लगभग पचास मीटर तक होगा तब सीढ़ी की पोखरे की शोभा बढ़ जाएगी।